गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग कृषि से संबंधित ही यह तीसरा वीडियो है। यानी पहले वाले वीडियो हम लोग देखे थे बिहार में कृषि से संबंधित समस्या, दूसरा देखे थे कृषि संबंधित रोड मैप कि क्या रोड मैप है बिहार सरकार का, और आज हम लोग देखेंगे कृषि उत्पादन में वृद्धि के लिए प्रयुक्त कृषि लागत समस्याओं का वर्णन कीजिए। यानी कि पहला क्या था, मुख्य रूप से कहा जाए कि आधारभूत संरचना में जो बिहार में कमी है उसके बारे में जाने थे। दूसरे दिन देखे थे सरकार की इच्छा, यानी राजनीतिक जो इच्छा शक्ति है या सरकार क्या कर रही है कृषि के लिए। और आज हम लोग देखेंगे बिहार में कृषि उत्पादन की वृद्धि के लिए, यानी कि हम लोग आज कृषि को देखेंगे इकोनॉमिकल तरीके से कि बिहार में कहाँ कहाँ पैसा की कमी है और इसके लिए कितना पैसा चाहिए। यही ना मैटर है कृषि में, जितना लगाओगे उससे अधिक पाओगे, कम लगाएगा वो कम पाएगा, जो अधिक लगाएगा वह अधिक पाएगा। यह बीपीएससी का टॉपिक है और बीपीएससी के जो मेन एग्जाम होता है उसमें कृषि संबंधित या बिहार की समस्याओं से संबंधित या बिहार के पिछड़ेपन पिछड़ेपन से कारणों से संबंधित या बिहार में प्रवासन की प्रकृति या बिहार के आर्थिक कारण राजनीतिक कारण संबंधित क्वेश्चन तो हर साल आते ही हैं। अगर कोई यह जाना रहेगा तो आराम से वो लिख सकता है, इसलिए कोई ज़रूरी नहीं कि हूबहू यही क्वेश्चन आएगा, लेकिन इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन आएगा, हमारे पास एक डाटा इकट्ठा हो जाएगा। तो शुरू करते हैं। आज देखते हैं बिहार कृषि में उच्च उत्पादकता हासिल करने के लिए लागत सामग्रियाँ, सॉरी बिहार कहाँ से गया इसमें, कृषि क्षेत्र सिंपल देखिए यहाँ, कृषि क्षेत्र में उच्च उत्पादकता यानी कि हमको प्रति एकड़ जो उत्पादन होगा, मान लेते हैं कि बिहार में प्रति एकड़ उत्पादन मान लेते हैं कि एक हज़ार के जी है, वहीं पंजाब में यह प्रति एकड़ जो उत्पादन हो रहा है वह दो हज़ार एकड़ है, यानी बिहार की उत्पादकता पंजाब की उत्पादकता से कम है। तो क्या करेंगे, बिहार में भी उत्पादकता हमको पंजाब के बराबरी लाना है या उसे अधिक करना है, उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, उसमें इनपुट यानी जो उसमें लागत सामग्रियां हैं वो उसकी आवश्यकता पड़ेगी कि अधिक से अधिक उपयोग करें, अच्छे बीज लाएं, सिंचाई की व्यवस्था करें, उर्वरकों का इस्तेमाल करें, तो क्या होगा, उत्पादकता बढ़ जाएगी। यह देखते हुए कि बिहार में कृषि अपनी विविधतापूर्ण फसल प्रणाली की ज़रूरतें पूरी करने के लिए वर्षा पर अत्यधिक निर्भर है। उच्च उत्पादकता हासिल करने के लिए लागत सामग्रियों में बीज, उर्वरक, कृषि यंत्र और प्रसार सेवाएं शामिल होनी चाहिए, यानी बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज भी होना चाहिए। कारण क्यों उत्पादक कृषक किसान जोखिम क्यों उठाएगा, क्योंकि उसको गारंटी हो कि उसका सामान बिक जाएगा, और जो इसलिए उठाएगा कि उसको यह भी विश्वास होना चाहिए उसको समय पर खाद, बीज और सिंचाई का जो साधन है यह उपलब्ध हो जाएगा, तब ना कोई किसान रिस्क उठाएगा, नहीं तो क्यों करेगा वह।
यह भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि उत्पादन लक्ष्य हासिल करने के लिए इन सारी सामग्रियों को कृषि पंचांग के अनुरूप समय पर उपलब्ध कराने की ज़रूरत है। समय, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कृषि के बारे में कि दुनिया में कोई भी काम रुक सकती है, आज होगा या कल करेंगे या परसों, लेकिन सबसे पहली प्राथमिकता किसी भी देश को अगर विकास करना है, अपने पैरों पर खड़ा होना है तो कृषि को देना होगा, क्योंकि सब इंतजार कर लेंगे लेकिन कृषि का क्षेत्र है यह इंतजार नहीं कर सकता है। दुख की बात है, इसी तरह की बड़ी बड़ी बातें आज भी बोली जाती हैं और आज भी कृषि बिहार का या पूरे देश का कृषि कहा जाए, पूरे देश में भी कृषि तो पिछड़ा ही है और बिहार का कृषि पूरे देश के कृषि से भी पिछड़ा हुआ है। अब पहली आवश्यकता बीज। पहली जो हरित क्रांति हुई थी, हरित क्रांति में क्या था? तीन चीज, हाई यील्डिंग क्रॉप्स यानी बीज ऐसा लाया गया था जो अधिक उत्पादन दे। दूसरा व्यवस्था किया गया था सिंचाई का साधन का विकास किया गया, और तीसरा उर्वरकों का इस्तेमाल पर जोर दिया गया। तो देखते हैं बीज, सबसे पहला फैक्टर हाई यील्डिंग क्रॉप यानी बीज के बारे में। तो कृषि में उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए उन्नत बीजों की उपलब्धता एक पूर्व शर्त है। अगर अच्छा बीज होगा तभी ना अच्छा पैदावार देगा, और बीज ही अच्छा ना हो और लाख कोशिश कर ले तो क्या होगा। आधुनिक बीज जलवायु संबंधी जोखिमों के लिहाज से काफ़ी प्रतिरोधक क्षमता वाले होते हैं और उच्च उपज प्रदान करने के लिए उर्वरकों के उपयोग का इन पर काफ़ी अच्छा असर होता है। इसलिए बिहार में नए सरकारी कार्यक्रमों के आरंभ के जरिए प्रमाणित बीजों के उपयोग के लिए किसानों को प्रोत्साहित करने के महत्व पर बल दिया जाता है। इन पहल कदमियों में फसलों की नई प्रजातियों के लिए विशेष गुणवत्ता वाले बीजों को बढ़ावा देना ही नहीं, किसानों को गुणवत्ता वाले बीजों के उत्पादन के लिए प्रशिक्षण देना भी शामिल है। उच्च उत्पादन में सहयोग करने और बीजों के आयात पर, आयात मतलब खरीदना बाहर से दूसरे राज्य से मंगाना, पर निर्भरता घटाने के लिहाज से बीजों के भंडारण और प्रसंस्करण के लिए बिहार राज्य बीज निगम द्वारा अधिसंरचनात्मक सुविधाएं बिहार में विकसित की गई हैं। धान की बीज प्रतिस्थापन दर 2014-15 में मात्र अड़तीस दशमलव आठ परसेंट थी, जो आज 2016-17 में बढ़कर बयालीस दशमलव नौ परसेंट हो गई है, लेकिन यह भी बहुत कम है। हालांकि कृषि रोडमैप तीन के अनुसार 50 परसेंट का लक्ष्य यह हासिल किया गया था, लेकिन न हो पाया, जो बीज उत्पादन में आत्मनिर्भरता हासिल करने के लिहाज से अत्यंत महत्वपूर्ण है। बीज प्रतिस्थापन दर सबसे अधिक रबी यानी गेहूं और मक्का के मामले में रही, जिसके पिछले तीन वर्षों का औसतन लगभग औसत पचासी दशमलव नौ परसेंट था। राई सरसों के मामले में बीज प्रतिस्थापन दर चौदह पंद्रह के उनचास परसेंट से बढ़कर दो हज़ार सोलह सत्रह में अंठावन दशमलव सात परसेंट हो गया। लेकिन चावल में यह सरकार के जो अंदाज था ये उसके अपोजिट हो गया। अन्य फसलों के मामलों में बीज प्रतिस्थापन दर उपयुक्त स्तर पर नहीं पहुंची, लेकिन प्रमाणित बीजों की उपलब्धता बढ़ रही है, जिससे आने वाले वर्षों में के वर्षों में क्या होगा तो सुधार होगा। उर्वरक यानी खाद, भारत में हरित क्रांति की परिघटना के समय से ही उर्वरकों के उपयोग ने कृषि फसलों की उत्पादकता बढ़ाने में प्रमुख भूमिका निभाई है। हरित क्रांति की प्रौद्योगिकी को सही में ही बीज, जल और उर्वरक प्रौद्योगिकी के बिना जाना जाता है, सॉरी उद्योग उर्वरक प्रौद्योगिकी के बतौर जाना जाता है। यानी कि जो हरित क्रांति हुआ उसी में क्या प्रमुख है, बीज, जल यानी सिंचाई और उर्वरक, ये तीन उसके अंग थे, कंपोनेंट थे। बिहार में भी कृषि उत्पादकता बढ़ाने में बेहतर गुणवत्ता वाले बीजों और उचित मात्रा में रासायनिक उर्वरकों के उपयोग ने मुख्य भूमिका निभाई है। फलतः हाल के वर्षों में राज्य में उर्वरकों का उपयोग लगातार बढ़ा है। वर्ष 2014-15 में बिहार में उर्वरकों की कुल खपत इकतालीस दशमलव छः छः लाख टन थी, जो पिछले तीन वर्षों में बढ़कर कितना बढ़ा है प्रति वर्ष ग्यारह दशमलव चार परसेंट की दर से बढ़ रहा है और 2016-17 में पैंतालीस दशमलव आठ तीन परसेंट हो गया, तीन वर्ष में ग्यारह परसेंट बढ़ा, सॉरी। गत तीन वर्षों के दौरान नाइट्रोजन यानी एन, फास्फोरस यानी पी और पोटास यानी के, एन पी के होता है, का अनुपात 2014-15 में जहां 9, 2 और 1 के अनुपात में था, यानी कोई व्यक्ति 9 किलो यूरिया का यानी नाइट्रोजन का इस्तेमाल करता है तो वह मात्र फास्फोट यानी फास्फेट का 2 किलो और पोटास का 1 किलो उत्पादन कर, उपयोग करता था, जो कि गलत रेशियो था, क्योंकि नाइट्रोजन का अधिक इस्तेमाल करना एक तो जल प्रदूषण और फसल के लिए भी उपयुक्त नहीं है। वहीं 2015-16 में भी यह बढ़ा और यहाँ देख लीजिए सबसे अधिक क्या बढ़ा तो यूरिया ही बढ़ा यानी नाइट्रोजन ही बढ़ा, बारह अनुपात तीन अनुपात एक के रेशियो में था और 2016-17 में सात अनुपात दो अनुपात एक रहा, जो यह दर्शाता है कि किसानों द्वारा उर्वरकों के घटकों का अधिक युक्ति संगत ढंग से उपयोग किया गया है, यानी कि यहाँ से लोग अब यूरिया यानी नाइट्रोजन से मोहभंग हो रहा है। नाइट्रोजन, पोटास और फास्फोरस उर्वरकों के अलावा राज्य सरकार बड़े पैमाने पर जैव उर्वरकों और हरी खाद तकनीक के उपयोग को बढ़ावा देने का भरसक प्रयास कर रही है। सूक्ष्म पोषक तत्वों के उपयोग के लिए केंद्रीय सब्सिडी के अलावा राज्य सरकार भी अतिरिक्त सब्सिडी देती है। कृषि यंत्र, अब यंत्र ही नहीं होगा तो कृषि कैसे होगा? अपेक्षाकृत अधिक कुशलता और किफ़ायतीपन के लाभ के कारण कृषि यंत्रीकरण को बिहार की कृषि में महत्वपूर्ण भूमिका निभानी है। कृषि रोड मैप तीन में लगातार चिन्हित किया गया है कि कृषि यांत्रिकरण के लिए सब्सिडी देना, जुताई, फसलों की कटनी और एकत्रीकरण जैसे कृषि कार्यों के लिए यंत्रीकरण को बढ़ावा देने के लिहाज से महत्वपूर्ण जरूरत है।
मूल्य श्रृंखला के विभिन्न चरणों में यंत्रीकरण का उपयोग कटनी दौनी के बाद होने वाले नुकसान में भी काफ़ी कमी ला सकती है। राज्य सरकार ऐसे नुकसानों में कमी लाने के लिए चावल मिलों, दाल मिलों और तेल मिलों को आसानी से प्रसंस्करण में सहयोग देने के लिए सब्सिडी उपलब्ध कराती रही है। इसलिए पिछले तीन वर्षों में कुल व्यय में लगभग छः दशमलव पाँच परसेंट हिस्सा प्रसंस्करण मशीनों पर व्यय हो रहा है। राज्य सरकार ने एक यंत्रीकरण सॉफ्टवेयर विकसित किया है जो इसे सब्सिडी कार्यक्रम में बेहतर पारदर्शिता सुनिश्चित करने में सक्षम बनाता है। साथ ही पूरे राज्य में कृषि यांत्रिकरण मेले आयोजित किए जा रहे हैं, जिनमें किसानों को गुणवत्तापूर्ण कृषि उपकरणों की खरीद के लिए सब्सिडी उपलब्ध कराई जाती है। 2009-10 में बिहार में सब्सिडी का उपयोग करके खरीदे गए ट्रैक्टरों की संख्या में छत्तीस दशमलव सात दो थी। 2009-10 में यानी सब्सिडी वाले ट्रैक्टर खरीदे गए थे, जो 2015-16 में बढ़कर छियालीस सौ सत्रह हो गया, यानी कितना लोग ट्रैक्टर खरीदा इसका अंदाज है। वहीं इसी प्रकार कंबाइन हार्वेस्टर की संख्या 2009-10 में मात्र बयालीस थी, जो 2016-17 में बढ़कर छब्बीस सौ चौवन हो गए हैं। इस प्रकार सब्सिडी के प्रावधान से बिहार में कृषि यांत्रिकरण को काफ़ी बढ़ावा मिला है। जैविक कृषि, पूरी दुनिया में कृषि वैज्ञानिक अपना ध्यान अब रासायनिक उर्वरकों से हटाकर हाल में विकसित जैव उर्वरकों पर केंद्रित कर रहे हैं। पाया गया है कि रासायनिक उर्वरकों के उपयोग के कारण मिट्टी में मौजूद पोषक घटकों का क्षरण होता है। दुनिया के अनेक देशों में रासायनिक उर्वरकों के बड़ी मात्रा में उपयोग के कारण जमीन कृषि कार्यों के लिए अनुपयुक्त हो गया, बर्बाद हो गया। इसके विपरीत जैविक कृषि पर्यावरण हितैषी है और स्वास्थ्य संबंधी जोखिम से मुक्त है। इस मामले में बिहार भी पीछे नहीं है, क्योंकि जैविक कृषि को बढ़ावा देने को बिहार के कृषि रोड मैप तीन का अंग बनाया गया है, ताकि आने वाले वर्षों के लिए मिट्टी को अंतर्निहित उर्वरा शक्ति बरकरार बरकरार है। किसका? तो मिट्टी का, बिहार के। इस कार्यक्रम पर पाँच वर्षों की अवधि में 225 करोड़ रुपए खर्च कर किए जाएंगे। वर्मी कंपोस्ट उत्पादन के लिए किसानों को 50 परसेंट सब्सिडी दी जाती है, जिससे रासायनिक उर्वरकों यानी फर्टिलाइजर पर उनकी निर्भरता घटेगी। जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए 2014-15 में लगभग 160 करोड़ रुपए व्यय किए गए थे। बीज बोने से लेकर खड़ी फसल तक के लिए कीड़े मकोड़े और रोगों पर नियंत्रण के लिहाज से समेकित पीड़क नियंत्रण कार्यक्रम भी चलाया गया है। आगे देखिए, जैव सब्जी उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार बुआई के पहले वर्ष में दो बार सब्सिडी उपलब्ध करा रही है। कृषि उत्पादों में बाजार मूल्य में वृद्धि और उसके जरिए किसानों की आय बढ़ाने में सहयोग के लिए राज्य में बिहार राज्य बीज एवं जैव प्रमाणन अभिकरण द्वारा उत्पाद का जैव प्रमाणन शुरू किया गया है। अब कृषि ऋण, यह ऋण सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि बिहार के किसान गरीब है, अतः उनको पैसा चाहिए। पहले ये किसान साहूकारों से, महाजनों से लेते थे कर्ज, जिसका इंटरेस्ट अधिक होता था, जिस कारण वो कर्ज के बोझ में दबे रह जाते थे। अब सरकार ने व्यवस्था किया, चलो हम कृषि ऋण उपलब्ध कराएंगे। तो देखते हैं क्या है। कृषि कार्य के लिए बीज, पानी, उर्वरक और कृषि उपकरण जैसे भौतिक लागत सामग्रियां शामिल सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, लेकिन पर्याप्त ऋण सहायता के बिना आधुनिक कृषि लागत सामग्रियां नहीं खरीदी जा सकती है। इसलिए कृषि ऋण बहुत जरूरी है क्योंकि इससे उन्हें कार्यशील पूंजी उपलब्ध होती है। राज्य के कृषि ऋण से संबंधित आंकड़े दर्शाते हैं कि कृषि ऋण की मांग और आपूर्ति के बीच अभी भी बहुत बड़ा गैप है, फासला है। कृषि ऋण का प्रवाह तीन मुख्य क्षेत्र में होता है, तीन मुख्य क्षेत्रों से होता है, यानी कि कौन कौन से प्रमुख क्षेत्र है जो लोन देते हैं। सबसे बड़ा क्षेत्र है व्यावसायिक बैंक, दूसरा है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक और तीसरा है केंद्रीय सहकारी बैंक। सहकार व्यावसायिक बैंक मतलब कौन? जैसे कि state bank, central bank, Punjab national bank, Allahabad bank, ये सब क्या है? तो ये सब व्यावसायिक बैंक है। उसी तरह क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक तो बिहार में है भी एक दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक, उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक, पूरे देश में बहुत सारे ग्रामीण बैंक हैं। और सहकारी बैंक होता है, यह एक कोऑपरेटिव बैंक होता है। वर्ष 2012-13 में कृषि ऋण हेतु उपलब्धि का स्तर लगभग चौरासी दशमलव नौ परसेंट था। हालांकि इसका स्तर दो हज़ार पंद्रह सोलह में बढ़कर संतानवे दशमलव तीन परसेंट हो गया था, लेकिन फिर लोगों में कृषि के प्रति उदासी का रुख देखने को मिला और यह गिरकर सोलह सत्रह में पचासी दशमलव छः परसेंट रहा। सकल ऋण प्रवाह दो हज़ार बारह तेरह में इक्कीस दशमलव सॉरी इक्कीस हज़ार पाँच सौ छियासठ करोड़ रुपया से बढ़कर दो हज़ार सोलह सत्रह में इकतालीस हज़ार लगभग मानिए इसको करोड़ रुपया हो गया था। हालांकि लागत सामग्रियों की बढ़ती कीमत और वैज्ञानिक कृषि में दिलचस्पी रखने वाले किसानों द्वारा आधुनिक लागत सामग्रियों की बढ़ती खपत के कारण कृषि ऋण का वर्तमान स्तर अपर्याप्त लगता है। वर्ष 2016-17 में तीन प्रमुख ऋण स्रोतों का हिस्सा इस प्रकार था। व्यावसायिक बैंकों ने सबसे अधिक लगभग इकसठ परसेंट लोन दिया, ग्रामीण क्षेत्रों ने चौंतीस परसेंट से अधिक यानी पैंतीस परसेंट मान लीजिए, और केंद्रीय सहकारी बैंकों ने मात्र चार दशमलव चार परसेंट लोगों को ही कर्ज दिया था। बिहार में कृषि ऋण का बड़ा हिस्सा व्यावसायिक बैंक ही उपलब्ध कराते हैं। व्यावसायिक बैंक और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अनेक कारणों से पर्याप्त कृषि ऋण देने में सक्षम नहीं है। इसमें समुचित वे लोग क्या करें, उनको कागज चाहिए, दस्तावेज किसान कहाँ से दे पाए, और सहवर्ती प्रतिभूति का अभाव शामिल है। इस कारण सहकारी बैंक कृषि ऋण देने में सहयोगी भूमिका निभा सकते हैं, लेकिन दुर्भाग्यवश यह रणनीति बिहार में असफल रही है। बिहार में सहकारिता का विकास होना चाहिए, इस बैंक ही को ही प्रमुख होना चाहिए, लेकिन यह बैंक तो फीसदी निकला।
किसान क्रेडिट योजना वर्ष उन्नीस सौ अंठानबे निन्यानवे में इसको शुरू किया गया था और सबसे पहले कहाँ आरंभ हुआ था? आंध्र प्रदेश में। मुख्यमंत्री कौन? चंद्रबाबू नायडू थे, उन्होंने शुरू किया था। उसके बाद यह पूरे देश में लागू हो गया था। किसान क्रेडिट कार्ड किसानों के लिए लचीले और किफ़ायती तरीके से फसल हेतु ऋण पाने का एक महत्वपूर्ण साधन है। इस योजना के जरिए कृषि लागत सामग्रियों की खरीद के लिए किसानों को अधिकतम पचास हजार रुपये सॉरी पचास हजार रुपये तक की ऋण स्वीकृति किया जाता है, जो इसको अब बढ़ा दिया गया है। अब तो तीन तीन लाख रुपए के किसान क्रेडिट कार्ड बन रहे हैं। दो हज़ार ग्यारह बारह में अनुमानतः आठ दशमलव नौ लाख किसानों को इस योजना से लाभ मिला था और तब ये उपलब्धि का स्तर पचपन परसेंट था। सोलह सत्रह में ये राज्य में सभी ऋणदाता अभिकरणों द्वारा किसानों को लगभग पैंसठ दशमलव पाँच एक लाख किसान क्रेडिट कार्ड दिए गए थे और इस समय यह लगभग अस्सी लाख से कुछ ऊपर संख्या है और ऋण प्रवाह तिरानवे हज़ार आठ सौ सत्ताईस करोड़ हो गया था। इस प्रकार बिहार में कृषि क्षेत्र में उत्पादन तथा उत्पादकता बढ़ाने हेतु अनेक प्रयास किए जा रहे हैं, जिसका सपरिणाम बिहार में कृषि क्षेत्र में प्रगति के रूप में देखा जा रहा है। अब हम लोग इसके बाद आएंगे तो फिर एक और वीडियो देखेंगे जो हम लोग बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के बारे में होगा। तो आज हम लोगों ने क्या देखा? आज हम लोगों ने बिहार में कृषि उत्पादन में वृद्धि के लिए प्रयुक्त प्रमुख लागत समस्याओं, यानी कृषि को हम लोगों ने इकोनॉमिकल दृष्टि से देखा कि कौन कौन सी उसमें आर्थिक समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो यह कृषि संबंधित तीसरा वीडियो था, तीनों देख लीजिए और बीपीएससी में कोई एग्जाम हो उसमें और इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो आप आराम से लिखकर आ सकते हो। तो इसी के साथ आज का ये टॉपिक समाप्त होता है, फिर अगले दिन मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे, जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।